भारत की जीत से points table में उलट पलट। अब भारत को सेमीफ़ाइनल में पहुँचने के लिए बस करना होगा यह काम। इस टीम की हुई हालत खराब, हुआ सीधे बाहर। भारतीय टीम ने t20 world cup के super 8 मुकाबले में शानदार जीत दर्ज की। शनिवार को टीम इंडिया ने super 8 स्टेज के अपने दूसरे मुकाबले में बांग्लादेश को 50 रनों के बड़े अंतर से हराया। इस जीत के बाद टीम इंडिया का सेमीफ़ाइनल में पहुँचना लगभग तय हो गया है। भारतीय टीम ग्रुप वन की points table में चार अंक और प्लस 2.42 के नेट रन रेट के साथ टॉप पर पहुँच गई है, जबकि दो टीमों पर खतरा मंडरा गया है। इसी के साथ टीम इंडिया ने सेमीफ़ाइनल का समीकरण बदल दिया है। भारतीय टीम जहाँ इस जीत के बाद टॉप पर है तो वहीं बांग्लादेश की टीम दो मैचों में हार के बाद शून्य अंक और माइनस टू के नेट रन रेट के साथ सबसे नीचे चौथे स्थान पर पहुँच गई है। इससे उस पर बाहर होने का खतरा मंडरा गया है। बांग्लादेश का अगला मुकाबला 25 जून को अफ़गानिस्तान के खिलाफ है। अगर उसे इस मैच में हार मिलती है तो उसका सफ़र खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर बांग्लादेश को इसमें जीत मिलती है तो उसे उम्मीद करनी होगी कि ऑस्ट्रेलिया और अफ़गानिस्तान अपने दोनों मुकाबले हार जाएँ। वहीं एक मैच हार चुकी अफ़गानिस्तान पर भी खतरा मंडरा चुका है। अफ़गानिस्तान अगर अगले दोनों मुकाबलों में जीत दर्ज करती है तो उसकी उम्मीदें थोड़ी ज़िंदा रह सकती हैं। अफ़गानिस्तान के पास ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबले बचे हैं, जिनमें जीत दर्ज कर वह चार अंकों तक पहुँच सकती है। फ़िलहाल अफ़गानिस्तान के पास एक मैच में हार के बाद माइनस टू पॉइंट थ्री फाइव का नेट रन रेट है। ऐसे में अफ़गानिस्तान पर भी बाहर होना लगभग तय माना जा रहा है। वहीं ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो वह बांग्लादेश के खिलाफ जीत के बाद दो अंक और प्लस टू पॉइंट फोर सेवन के नेट रन रेट के साथ दूसरे स्थान पर कब्जा जमाए बैठी है। ऑस्ट्रेलिया का अगला मुकाबला अफ़गानिस्तान के खिलाफ 23 जून और भारत के खिलाफ 24 जून को बचा है। ऐसे में वह दोनों मैच जीतकर छह अंकों तक पहुँच सकती है, लेकिन उसे किसी एक मुकाबले में हार मिलती है तो भी चार अंक तक पहुँच सकती है। ग्रुप वन से भारत और ऑस्ट्रेलिया का स्थान पक्का माना जा रहा है। यदि कोई बड़ा उलटफेर नहीं हुआ तो ये दोनों टीमें सेमीफ़ाइनल में पहुंचेंगी। देखना होगा कि ग्रुप वन की points table का क्या नतीजा निकलता है।